पर दोस्तों मैं इस मसीन को और अपरेट करने से पहले आपको मैं कुछ जानकरी देना चाहता हूं आप इस महसीन से कापी अच्छी कवांटिटी में प्रोडक्षन कर सकते हूं और उसह मारकेट में चलग करकर अच्छा कासा मुनाप कमा सकते हो मैं आपको बतानी कोसिश अबच हिसा और यह यह कुल कर आय के बच्चे बहेरद खाना फस्न करते हैं आप इसका भी प्रोड़क्शन करके बेश सकते हो मार्केट में और यह काफी सारा माल लगा हुआ है तो वीडियो को अंतक देखते रहेगा कि तभी आपकी समझ में आएगा और यह जानकारी कोई नहीं देगा यह सिर्फ मुरी मसीन एश्टिये चैनल पर ही मिलेगी तो वीडियो को बिना इसकीप किये पूरा देखिए गया और हम आपको लाइब डेमो दिखाते हैं यह मसीन गंटे में 80-120 किलो कैफेसटी का है इससे आप एक गंटे में 120 किलो मुरी निकाल सकते हैं और बहुत सारा आइटम निकाल सकते हैं अभी हम आपको पापर बूंच के बताएंगे कैसे बूंचते हैं इससे ओपरेट करना का पीजी है यह स्री दुरुग ओटम वाइल कंपनी का मसीन है बहुत अच्छा मसीन है सबसे क्वाल्टी में एकदम लंबर वन मसीन अभी इसकाम आपको लाइब डेमो बताए अब देख सकते हो इसमें आभी पापड़ गुंच के बताएंगे तो मैं तो दोस्तों आप देख सकते हो यह कितना वैटरीन कॉल्टी में यह निकल आए यह वास्ता कहते हैं और यह मसीन में देखिएगा कितना कॉल्टी में माल फ्यांग रही है यह मसीन कि यह इससे आप डिफ्रेंट डिफ्रेंट टाइप के प्राइंग कर सकते हैं यह मसीन काफी अच्छा है और यह काभी साल तक चलेगा और आप कहीं से भी मसील लेते हो तो वह आपको अपरेट करना नहीं बताएंगे बताते हैं तो बताने आपको खुलकर बात नहीं बताएंगे हमने मसीन लिया है थो भार भार फोन करके फूंच तो खीम में कोई दिखकत तो नहीं है ऐसा कोई निफूंचता है तो आप झालते हैं इंसान मसीन देकर व्यवार पूशता है तो का आप चाहें जैसा मसेल ले सकती हैं तो आपको वहाँ से पूरा जानकारी मिल जाएगा और आप उनके खाते में 10% 10% पैसा उनके खाते में डाल देना है उसके बाद वहां से आपका मसीन सेफ एक्सप्रेस के द्वारा निकाल दिया जाएगा और आपके घर जब मसीन आ जाएगा तो बक्का का पेमेंट तब दे सकते है तो यह उनका सर्वेस भी बहुत अच्छा है आप घर बैटे-बैटे मस हैं अब घर बढ़ात ले सकते हैं थे मसीन को बहुत बढ़िया है कि मस का है का प्याच्चा है और मचीन आप किछिज द्रेट्ले तो आप को ऑपरेट करना ने नहीं आँँ रहा है तो आप सर के पास फोन लगा कर उनसे वह सकते हो आपको ऑपरेट करना भी बताएंगे त तो दोस्तों अम्मीद है इस वीडियों आपको पूरी जनकारी मिल गई होगी धन्यवाद